जगत में प्रतेइक वेक्टी को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती जैसे कोई बहुत तेजी से दौड नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्धे रोग से पीड़ित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता है ऐसे अनेक उधारन और भी है कि आप किसी ऐसे वेक्टी को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मानकर जीते हैं इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोष रहता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन से अथ्वा संजोग से प्राप्त होती किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता है किन्तु कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने यह आपने कभी विचार किया है ? कि तरल सा उत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराज़त नहीं होता है जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदे में वो निर्बलता को पार कर जाता है अर फास निर्बलता अवश्य इश्वर देता है किन्तु मर्यादा मिर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो हैं विचार कीजिए भविष्य का दूसरा नाम है संघर्ष रुदे में आज एक्छा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदे भविष्य की उजना बनाता है भविष्य में एक्छापून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तो जीवन जीवन ना तो भविष्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम है और फाथ इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव और हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदी हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं, हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं, स्वागत कर सकते हैं भविश्य का, तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा, स्वयम दिचार कीजिए. ज्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है ये हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ति में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरुद्वारा दिया गया दंड मन को अहमकार से भर देता है नहीं, क्या ऐसा नहीं होता? न जाने कैसे कैसे विचार, मन को भठकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते। मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है। समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है। इर्शा, महत्वकांग्षा, आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शांत करता है और मन को एक आग्र करता है। वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की। गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्ञान प्राप्त कर लिया था। अखात विशे ब्रह्म ज्ञान का हो या जीवन के ज्ञान का या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ज्ञान का। उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान